सबको नमस्ते आज इस वीडियो में हम एक नई चैप्टर्स के साथ हम आए हैं और बात करने वाले हैं वेदिक में थे विडिक्स के फिप्ट और सिख्ष्थ के किश्ण पेपर की तो ये क्यों फिप्ट और सिख्ष्थ का किश्ण पेपर नहीं है सभी स्टुएंट्स इसको और सभी की ये प्रैक्टिस होगी अगर इसको बार-बार देखते हैं इनको तभी हमारे को ये याद होंगे और तभी हमारी स्पीड बन पाएगी तो आईए हम देखते हैं आपका जो क्विश्ण पेपर फिप्ट और सिक्स का पहला प्रश्ण देखिए क्या लिखा हुआ ह आप देख पा रहे होंगे और मुझे लगता है आपको पता चल पा रहा होगा कि ये निखिलम नवतहस और चर्मम दस्तह एका धीकीन पूरवेना ये जो है आपकी दो सुत्र हैं तो आप इनको नोट करें और याद भी करें और कहां कहां इसके अप्लिकेशन है तो रासा ध दिखान रखेंगे तिसरा है वेहन डिट जगत गुरु स्टार्ट टो कंसंटेट ओन वेधिक मेथेमिटिक्स कब से उन्होंने उनसे पूछा गया था एक बार कि आप बताईए क्या वेदों में मेथेमिटिक्स है तो येस तो ये बात थी उन्नी सो ग्यारा की और नाइटी मेथेमिटिक्स वहाँ पर है और मेथेमिटिक्स वहाँ पर है तो आएए इसमें अब किस नमबर फॉर में क्या लिखावा है किस नमबर फॉर है वाट इस दा वन प्लेस वैल्यों फॉर अब ये स्ट्रेंट्स देखिएगा कई स्ट्रेंट्स इसमें कन्फ्यूज होंगे द 4 raise to power 3, यहनि तीन बार करेंगे तो 4 का टेबल पड़ रहे हैं, 4 4 दा 16, 16 4 दा 64, तो यह आप देख रहे हैं, 4 raise to power 4, तो यह आजएगा 4 से multiply करें इसको, और यह आजएगा, तो आप देख रहे हैं, 4 6, 4 6 यह आ रहा है, और 1 पर क्या रहा है, 4 आ रहा है, 3 पर भी क्या रहा है, 4 यह पावर जब 1, 3, 5 हैं, तो आपका 4 आ रहा है, और power even है, तो यह even power है, 2, 4, 6 है, 6 आ रहा है, तो कितने भी power हो, तो आप इसे कर सकते हैं, तो यह power कौन सी है, 4 raise to power 21, 2, 1 कैसा number है, बताइगे, even है यह आढ़ है, तो यह odd है, तो औड है, तो क्या आना चाहिए, इसका result, य 4 आना चाहिए, अगर power odd है 4 की, तो उपर कितने भी power है, चाहिए वो है thousands में है तो answer once place का क्या है अगर ये कई जगे competition में भी पूछा जाता है, olympiard में भी पूछा जाता है, तो आपने याद रखना है जिसे very important, हम ज़े direct कह सकते हैं, तो ये power 4 की power, अगर odd है तो हमारा ये 4 ये answer है तो आई ये question number 5 की बात करते है, how do we calculate of framing table using Vedic mathematics, कैसे हम करते हैं, from once place, from tenth place, from both side and by cramming, कौन से उसे करते हैं, by table हमने बात की थी, 10 place से हम बात कर रहे हैं, 10 place से start कर रहे हैं, अब ये देखिए what is the value of 74 and 25 कैसे करेंगे, इसको 74 and 25 को कैसे करेंगे एक तो तरीका ये है, कि हम जो है, इसको crosswise multiply करें, vertically and crosswise और देखे, 5 for the vertically, 5 for the 20 और आपका यहाँ 0, और फिर क्या आना चाहिए, cross आना चाहिए यानि 35 plus 8 35 plus 8 क्या हुआ 35 plus 8, 35 plus 8 43 plus 2, 45 और carry 4 and 7 to the 14 plus 4, 18 तो ये 1850, आप ये vertically crosswise आप अच्छी तरह समझते हैं कि किस परकार से ये उतराता हैं तो आई ये next question पर question number 7 देखे, अब यह what is the value of, अब ये इसकी value आप fast करें, देखो एक तो तरीका ही है, 25 को हम four times करें हैंना, तो it's very much time, बहुत time लेगा ये, और four को four time करें हैंना, ठीक है, तो ये करें, फिर दोनों के answer को हम multiply करें, ठीक है, कितना लंबा हो गया, हम क्यों ना ऐसे short करें, जैसे 25 and four, दोनों के power, same power है, तो एक बार लगाएं, और 25 into four क्या हुआ, 100, 100 की power four, तो ये answer आगे, 100 की four हैंना, तो ये ऐसे भी लिखा जा सकता है था, कि आपका answer four times, 100 को four time करें, तो ये four time किया, ठीक है, तो हम जो है, अगर same power है, तो base को करें, तो आपको answer जल्दी आ जाएगा, ये तो कितना असान हो जाता है, तो य हम कुछ तरीके लगाएं, हम विलोग करनाम से, इसको विलोग करनाम कहेंगे, देख करके, किस परकार से, जुरूर नहीं आपको जो life में कोई calculation करते हैं, तो पहले साही किताबों में लिखी हुई है, तो हम क्यो ना इस परकार के question को देखें, कि भी ये basic है, कुसी basic याद कर सकते हैं, किस परकार से fast कर सकते हैं, तो आप देखे 25 into 25 की 4 and 4 की power 4, कितना fast आप कर सकते हैं, it's very important, हमें fast बनना है, हम छोटी छोटी बार तो अब ये चीजे आपको पहले बताई नहीं गी, लेकिन ये आपको इसमें जो है, विलोग करना है, और by observation करना है, तो आप देखें यहाँ पर देखें, 64 into 6 और ये कैसे करते हैं, आप जानते हैं, 6, 6 दा 36 और 64 तो आपको 36 plus 24, क्या हुआ 60 हो गया, और 60 के साथ क्या लगाया हमें, साथ में शुनने लगाया, तो ये क्या हुआ, 64 दा 24, 6, 24, 6, 24, plus 16, तो 6, 40, तो ये आपको इसका answer हुआ, अब आपको इसका answer 9 पर, वाट इस दा 1st condition in multiplication using एका दिके न फूरवे न, कि इसमें कंदिशन क्या है, कंदिशन क्या है, one more than the previous one, एक तो ही होना चाहिए, ये तो condition ये, condition ये नहीं है, one place digit should be same, ठीक है, एक तो ही है, some of 10th place digit should be 10, और इस प्रकार से ये जो है, एक ऐसा पीछे आ रहा है इसमें तोनों ठीक है, one space digit, जो one space digit है, वो क्या है, same होना चाहिए, जो की नहीं है, sum of 10 space digit है, वो नहीं है, नीचे जो question है, वो deep वाला होगा, क्योंकि sum of one space digit should be 10, तो ये 10, d जो होगा, तो जो दिखाई नहीं दे रहा है, यह जो deep portion इसका लिखावा है तो आईए next question पर चलते हैं, देखे, यहाँ पर, what is the condition in multiplication using a का दिखे न, पूरवे न, second condition बताईए, क्या है, पहले condition आपके आ चुकी है, कि one space का जो digit है, वो कितना होना चाहिए, 10 होना चाहिए, दूसरी condition क्या है, देखे, one space digit should be same, क्या यह होना चाहिए, yes, यह होना चाहिए solve, यह कैसे बताईए, कौन सा formula लग सकता है, बताईए, बताईए, जल्दी बताईए, कौन सा लगेगा, yes, आपको ठीक चाहिए रहा, एक आधी के न, फूरवे न, हना, तो कैसे एक आधी के न, 7, 8 ता 56, 2, 8 ता 16, yes, तो answer कितना आया यह, C आया, हना, आपको जानते ही है, 7, को किसे करना है, 8 से करना है, 1 more से करना है, तो अब आये के सुनेबर 12 पर, what is the product of 89 and 81, मुझे लगता है, यह भी आप समझ गे होंगे, कौन सा सुत्रा लगेगा, yes, आपको ध्यान आ रहा होगा, एक आधी के न, पूरवे न, यह ऐसा सुत्र है, और आप जानते हैं, यह कब ल तो आप जानते हैं, यह देखे, 89 ता क्या हुआ, 72, और 9 वंदा 9, ठीक है, तो यह इस परकार से 7209, यह क्या हुआ, C हुआ, ठीक है, आप एक आधी के न, पूरवे न से, यह कितना फास्ट हो जाता है, अब यह देखे, what is the product, yes, product आप जानते हैं, इस सुत्रा को कैसे करना ह है, 4587, है न, तो क्या करना होता है, देखे, हाप पार्ट तो क्या आ गया, 45, क्या आ गया, 86, 1 माइनस कर दिया, और दूसरा पार्ट क्या होता है, इसको 9 में से माइनस किया, ठीक है, तो क्या हुआ, 9 माइनस 4, 5, 9 माइनस 5, 4, 9 माइनस 8, 1, and 9 माइनस 6, 3, तो आब बताएए कौनसा आंसर है 4586 5413 इसका आंसर है अब देखे 14 इसमें भी मुझे लगता है आप समझ रहे होंगे कौनसा सुत्र लगेगा वही सेम लेकिन यह बाद में लिखा है अब की बार यह पहले आपको confuse करने के लिए इसमें से माइनस 1 करना है तो कितना आया virus आप देख पा रहे हैं इसमें से कौनसा आंसर है यह ही आंसर है अब 15 पर आइए देखे आप बचचे इसको अरहाम से कर सकते हैं कैसे कर सकते हैं देखे 3 बंदा 3 3 प्लस 3 6 4 बंदा 6 प्लस 4 10 और 7 में क्या लगाना है 10 साथ में 0 लगाना है करते जाना है तो तो यह आगा तो आप देख सकते हैं तो हम कैसे औरल कर रहे हैं आप भी आपको भी आता है यह तो आईए नेक्स्ट प्रिशन के और अब यह देखे फैक्टर 200 के फैक्टर करने हैं पच्चे तो हम कैसे करेंगे 200 के एक तो तरीका यह है कि हम जो है इसको ऐसे करते जाएं टू से ड्वाइट करें तो क्या हुआ टू से ड्वाइट किया फिर टू से ड्वाइट किया तो क्या हुआ फिप्टी हुआ फिर टू से ड्वाइट किया तो क्या हुआ फिर टू से ड्वाइट किया तो क्या हुआ फिर तरीका क्या है आप याद रखो बच्चे कि 10 के factors क्या होते हैं 2 into 5 याद रखें 10 के याद कर लें और ऐसे 100 के क्या होंगे इनकी power लगाते जाएं आप 1 0 है तो 2 की 1 और 5 की 1 और 100 है यहने 2 0 है तो 2 की 2 5 की 2 अगर 2 0 है तो 2 की 2 5 की 2 और अगर आपका 1000 है तो डारेक्ट आपको यह है 2 raise to the power 3 and 5 raise to the power 3 यह आपको आना चाहिए कितना असान है जब 200 आ गया तो 100 के तो यह हो गए आपके 100 के तो यह देखे आपके 100 के हो गए आप साथ में 2 into 100 है यानि 100 के तो आप जानते हैं 200 means 2 into 100 100 तो आपके पता है 2 raise to की power 5 and 5 raise to 2 raise to की power 2 and 5 raise to की power 2 यह तो पता ही है और साथ में 2 और हैट हो गया इसे 2 और एक और 2 आगया यहां पर तो पहले 2 बार था अब 3 बार हो गया यह है ना 100 में तो 2 टाइम था एक और यह 2 आगया तो यह 2 raise to की power 3 and 5 की तो हम डारेक्ट कह सकते हैं भी 100 तो मत तब यह पता है कि 2 raise to की power 2 and 5 की 2 और साथ में 2 एक और तो हम डारेक्ट लिख सकते हैं 2 raise to की power 3 तो यह आपका आंसर हुआ डारेक्ट इसको 200 को ऐसे हम सिधा लिख सकते हैं जैसे 300 की क्या हो गए 300 आप जानते हैं 3 into 100 हो गया तो आप करें 3 into 2 की 2 and 5 की 2 ठीक है कितना सान हुआ और देखिए 600 600 क्या हुआ 6 into 100 तो आप जानते हैं 6 हो गया 2 3 और 100 जानते हैं 2 की 2 and 5 की 2 तो आप जानते हैं यह कितनी बार हो गया 2 raise to की power 3 है ना तो हम डारेक्ट इसको ऐसे प्रैक्टिस करते जाएं इसके फैक्टर का हम एक और लेंगे लेंगे इसमें तो आप देखेंगे 18 अब देखेंगे यह 17 हो गया आप 18 देखें विश शूत्रा और यूज़ टू फाइंड दा सॉलुशन इसमें कौन सा यूज़ कर सकते हैं आपको शुन्य अंत में शुन्य भी लगाते हैं तो यह जो है आपका आंसर सी हुआ तो और आए देखते हैं फाइंड आ सॉलुशन और अब इस परकार का दिखें सॉलुशन हम और कैसे करेंगे सब इस ट्रेंट्स यह ट्राइ करें साथ के साथ पहले किसका करेंगे 100 प्ले सब्सक्राइब थार्टीन थार्टीन के साथ क्या लगाना है शुन्य तो क्या हुआ वहा वन थार्टी तो फिर टेंज प्लेज का एड़ करो तो 136 प्लस 4147 तो 147 के साथ आप फिर सुन्य लगाते हैं तो 1470 1476 77 & 78 तो आप और कर सकते हैं हम 100 प्ले से इस परकार से अब इसम सकते हैं 8-1 क्या हूआ 70 लगाया तो यह 75 75-73 तो 73 के साथ फिर चुन्ने लगाया तो 738 हो गया 738-4 तो 734 हुआ फिर 0 लगाया तो यह 46 41 तो यह हम जो है मौकिक कर सकते हैं तो यह देखेगा आप वह है माइनस भी कर सकते हैं अब देखेए कितना लंबा क्यूसन है प्लस और माइनस अगर आप इसको ट्रेडिशनल वेसे करें तो कैसे करेंगे इसको एड करेंगे इसको करेंगे इसको करेंगे इसको करेंगे हाना और फिर माइनस वालों को जो है इसको करें और इसको करें मौकिक इसको भी कर सकते हैं लेकिन यहां पर ऐसा नहीं हम सीधान से निकाल स की 135 and 351 को एड करते हैं फिर दौनों का जो आंसर आता है और हम फिर उनको सब्सक्राइब करते हैं यह तो तरीका हुआ जर्नल